हेलो एवरीवन, तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ एक नई रेसिपी वीडियो लेके। आज की वीडियो में हम बनाएंगे Healthy Wraps जो किसी भी एज के लोग कभी भी खा सकते हैं। मतलब ब्रेकफास्ट हो, लंच या फिर हो डिनर, तो कभी भी आप इन्हें खा सकते हैं। पांचों के पांचों रैप्स काफ़ी हेल्दी हैं। जो रोटी हमने इसमें यूज़ की है वो भी हेल्दी है, फिलिंग भी हेल्दी है और स्प्रेड्स भी हेल्दी प्लस डिफरेंट हैं। कई बार होता क्या है कि हम रैप्स तो हेल्दी बना लेते हैं, फिलिंग भी हमारी हेल्दी होती है, लेकिन उस पर जब हम मेयो अप्लाई करते हैं तो वो अनहेल्दी हो जाता है। तो आज हम मेयोनीज़ का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे, हम बनाएंगे सारे के सारे Healthy Wraps. तो चलिए देखते हैं। हर रैप के लिए हम अलग से स्प्रेड बनाएंगे, लेकिन आप याद रखिए किसी भी स्प्रेड का इस्तेमाल किसी भी फिलिंग के साथ आप किसी भी रैप में कर सकते हैं। अपने मील्स को टेस्टी बनाने के लिए ज़्यादा मेयो का इस्तेमाल करना या ज़्यादा चीज़ का इस्तेमाल करना सही नहीं रहता है। तो हम अपनी सारी स्प्रेड्स को डिफरेंट वे में बनाएंगे, लेकिन उसके लिए इस्तेमाल करेंगे हम हंग कर्ड का, जो हमें चीज़ी टेस्ट देगा लेकिन हमारी हेल्थ भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगी। तो जिस भी दही का आप इस्तेमाल करते हैं, चाहे आप दही घर पे बनाते हैं या मार्केट से लेके आते हैं, उसे आप किसी मलमल के कपड़े में बांध दीजिए, नीचे एक छन्नी रख दीजिए, बर्तन रख दीजिए, उस पर थोड़ा सा वेट रख दीजिए ताकि सारा उसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाए, क्योंकि हमें सिर्फ थिक कर्ड चाहिए, पानी बिल्कुल नहीं चाहिए। तो अगर आप चाहते हैं सिंपल सॉल्टी स्प्रेड बनाना तो बस इस हंग कर्ड को आपने किसी बर्तन में लेना है और उसके बाद इसे ज़ोर से फेंटना स्टार्ट करना है। तकरीबन एक डेढ़ मिनट तक आप इसे ज़ोर लगा के फेंट लीजिए, थोड़ा सा सॉल्ट इसमें ज़रूर डाल लीजिएगा। उसके बाद ये आपकी स्प्रेड रेडी हो जाती है। आप इसे बर्तन में डालिए और एक डेढ़ घंटा फ्रिज में रख दीजिए सेट होने के लिए। उसके बाद आप इसे ब्रेड स्लाइस पे लगा के खा सकते हैं या फिर इसी तरह से रैप्स में भी यूज़ कर सकते हैं। फिलिंग की बात करूं तो फिलिंग के लिए आपके पास जो ऑप्शंस हैं वो हैं बहुत सारी सब्जियां, मतलब अपनी पसंद की आप कोई भी सब्जियां डालिए। प्रोटीन के लिए आप चने का इस्तेमाल कर सकते हैं, राजमा का इस्तेमाल कर सकते हैं, पनीर यूज़ कीजिए, टोफू यूज़ कीजिए, चिकन यूज़ कीजिए, एग इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जियों का इस्तेमाल आप सौटे करके कीजिए या फिर आप इनको रॉ भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो फिलिंग हम बना रहे हैं उसमें हमने सिंपल गार्लिक का छौंक लगाया है, उसके बाद जो सब्जियां हैं वो डाल दी हैं, प्याज डाल दिया, टमाटर डाल दिया, पनीर इसमें डाल दिया, शिमला मिर्च डाल दी है। सीजनिंग के लिए आप इसमें चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, रॉक सॉल्ट डाल दीजिए, काली मिर्च का पाउडर डाल दीजिए, आपकी मर्जी है सीजनिंग में आप क्या डालना चाहते हैं। पहला जो रैप मैं बना रही हूँ वो बना रही हूँ छिलके वाली मूंग के साथ। तो छिलके वाली मूंग को मैंने दो घंटे पहले भिगो दिया था। उसके बाद इसे ग्राइंड कर लेना है हरी मिर्च और लहसुन डाल के, नमक थोड़ा सा डाल लीजिए साथ में, और हमारे पास एक बैटर रेडी हो जाएगा। उसके साथ तवे के ऊपर जैसे हम नॉर्मल चीला बनाते हैं वैसे इसे स्प्रेड कर देना है। चीला आपका रेडी हो जाएगा। उस मूंग दाल का चीला रोटी की बजाय वैसे भी एक बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है, आप इसे ऐसे भी चटनी के साथ खा सकते हैं, लेकिन रैप्स में स्प्रेड लगा के फिलिंग डाल के और भी टेस्टी लगता है।
तो आप देख सकते हैं बिल्कुल चीज़ स्प्रेड की तरह रेडी हो गई है ये हमारी स्प्रेड। तो आप इसे अप्लाई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। सेकेंड रैप के लिए जिस स्प्रेड का हम इस्तेमाल करेंगे उसमें हंग कर्ड के साथ साथ हम छेना का इस्तेमाल भी करेंगे। तो डेढ़ किलो के राउंड मैंने यहाँ पे दूध लिया है, थोड़ा सा वाइट विनेगर डाल के इसको फाड़ लिया। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के इसका एक्सेस पानी जो है वो निकाल देंगे। उसके बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे हंग कर्ड के साथ। तो जो हंग कर्ड हमने बनाया था, जैसे मैंने आपको बताया था, तो जैसे मैंने आपको बताया था कपड़े में डाल के उसका पानी निकाल लेना है, तो वही हंग कर्ड हमने इसमें डाल दिया, थोड़ा सा रॉक सॉल्ट डाल दिया, कुछ रेड चिली जो सूखी लाल मिर्च होती है उसको मैंने पानी में डिप करके रखा था, तो वो हम इसमें डाल देंगे और इसे ग्राइंड करेंगे अच्छे से जब तक इसका बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट रेडी नहीं हो जाता। तो इसको ग्राइंड करने में आपको दो से तीन मिनट लग जाएंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे पिज़्ज़ा सीजनिंग, प्लस हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स। साथ ही हम इसमें डाल सकते हैं हेल्पिनोज या फिर ऑलिव्स। तो मैंने यहाँ पे ऑलिव्स का इस्तेमाल किया है। फ्लेवर आप चाहें तो और भी इसमें डाल सकते हैं, चाहे तो मस्टर्ड सॉस डाल लीजिए या फिर इसमें चिली सॉस डाल लीजिए, टोमेटो केचप डाल सकते हैं ताकि इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो जाए और टेस्ट भी चेंज हो जाए। मतलब अकॉर्डिंग टू योर फ्लेवर आप इसमें चीज़ें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसे सेट होने के लिए एक से डेढ़ घंटा फ्रिज में रख दीजिए। फिलिंग जब भी आप तैयार करें, अगर तो आप सब्जियों को सौटे कर रहे हैं तो उसमें गार्लिक का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए अगर आप गार्लिक खाते हैं, मतलब गार्लिक से फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। तो प्याज यहाँ पे मैंने डाले हैं, बहुत बारीक कटी हुई यहाँ पे मैंने गाजर डाली है, शिमला मिर्च डाल दी है और साथ में हम इसमें डाल देंगे सोया चंक्स। तो सोया चंक्स को मैंने गर्म पानी में डिप कर दिया था थोड़ी देर के लिए, उसके बाद मैंने उसका पानी निचोड़ के इसमें डाल दिया है। रेड चिली पाउडर डाला है, साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, बाद में हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी सोया सॉस। तो बस ये फिलिंग आपकी तैयार है। और सेकंड रैप के लिए हम ले रहे हैं इक्वल क्वांटिटी ऑफ रागी का आटा और साथ में गेहूं का आटा। एक चम्मच मैंने यहाँ पे देसी घी का डाला है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक डो रेडी कर लेंगे। डो आपका थोड़ा सॉफ्ट बन जाता है जब इसमें देसी घी हम डाल देते हैं, और क्योंकि गेहूं का आटा साथ में है तो आपको गूंदने में आटा या रोटी बेलने में प्रॉब्लम भी नहीं आएगी। जो लोग रेगुलर मुझे फॉलो कर रहे हैं उनको पता है काफ़ी महीनों से मैं मिलेट्स का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो आपको बताना चाहती हूँ कि दो ढाई किलो वेट मेरा और रिड्यूस हो गया है। मतलब बॉडी में फ़ैट कहीं नज़र नहीं आता, लेकिन बॉडी में एनर्जी लेवल हमेशा हाई रहता है। खैर चलिए, इस डो की हमने रोटी बना लेनी है, तवे पे उसे दोनों तरफ से सेक लेना है। उसके बाद जो हमने स्प्रेड रेडी की थी वो स्प्रेड इस पे अप्लाई करेंगे और साथ ही इसमें डाल देंगे हम फिलिंग जो हमने रेडी की है सोया चंक्स के साथ, और इन्जॉय करेंगे।
तो तीसरी स्प्रेड के लिए भी हम हंकड़ का ही इस्तेमाल करेंगे, लेकिन साथ ही हम यूज़ करेंगे रेड किडनी बीन्स, यानी कि लाल रंग के जो राजमा होते हैं उन्हें बॉयल करके आप फ्रीज़ करके रख सकते हैं। वैसे भी आप बहुत सारी डिशेज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं और स्प्रेड बनाने के लिए भी। तो राजमा लिए हैं थोड़े से मैंने ग्राइंडर जार में, साथ में उसमें थोड़ा सा दही डाल दिया, बस इसे ग्राइंड कर लेना है। हल्का सा रॉक सॉल्ट डालना चाहें तो डाल सकते हैं। उसके बाद सब्जियों को सौटे कीजिए फिलिंग के लिए। तो बस नॉर्मल सब्जियां, पत्ता गोभी, गाजर, शिमला मिर्च, प्याज वगैरह मैंने इसमें डाल दिया, मटर डाल दिए, कॉर्न्स डाल दिए। और साथ ही अगर आप डालना चाहें तो अब इसमें चने डाल सकते हैं बॉईल किए हुए, या फिर एज़ यूजुअल इसमें पनीर डाल सकते हैं, टोफू डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे पनीर का इस्तेमाल कर लिया है। नमक और चिली फ्लेक्स डाल के एक डेढ़ मिनट के लिए पका लीजिए एंड that's it. Wrap की बात करें तो हम बनाएंगे इस बार बेसन का रैप। तो बेसन का जो घोल होता है सिंपल, वो हमने तैयार कर लेना है, जैसे हम चीला के लिए करते हैं। उसमें हम सब्जियां नहीं डालेंगे, सिंपल सिर्फ नमक डालेंगे। मैंने थोड़ा सा इसमें धनिया पाउडर भी ऐड किया है। तो बस जैसे हम चीला बनाते हैं तवे के ऊपर, वैसे ही हमने चीला बना लेना है। उसके बाद राजमा स्प्रेड अप्लाई करेंगे, फिलिंग डाल देंगे एंड दैट्स इट। चलिए बनाते हैं फोर्थ रैप के लिए fourth spread which is easiest one. तो हंग कर्ड लिया है, साथ में डालिए उसमें थोड़ी सी ग्रीन चटनी, अच्छे से इसको फेंट लेना है। उसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ी सी पिज़्ज़ा सीजनिंग, डालना चाहें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, डालना चाहें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। रैप हम बनाएंगे रोल्ड ओट्स के साथ। तो रोल्ड ओट्स को मैंने पानी में सोक कर दिया है, 10-15 मिनट इसे सोक कर लीजिए। उसके बाद इसे हम ग्राइंड करेंगे। सब्जियां मैंने बारीक बारीक चॉप कर ली हैं, तो यहाँ पे मैंने पर्पल वाली जो पत्ता गोभी होती है वो ली है, ग्रीन शिमला मिर्च ली है, साथ में रेड शिमला मिर्च ली है, प्याज डाल दिया है। ओट्स को ग्राइंड करके बस एक बैटर सा रेडी हो गया हमारे पास। तो जैसे चीला बनाते हैं बेसन का या किसी और चीज़ का, वैसे ही हम ओट्स का चीला भी बना लेंगे। अच्छा, अब इसमें अंडा डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वो आपकी अपनी चॉइस है, अदरवाइज़ सिर्फ सब्जियों या पनीर वगैरह के साथ भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक एग लिया है, उसे बस थोड़ा सा नमक डाल के हमने पका लेना है। अब लगाएंगे वो स्प्रेड, उस पर डाल देंगे वही एग और साथ में डाल देंगे सब्जियां। तो सब्जियां मैंने इस बार सौटे नहीं की हैं, आप रॉ सब्जियां भी खा सकते हैं, ये इजीली डाइजेस्ट होने वाली सब्जियां हैं, खा के देखिएगा बहुत टेस्ट लगती है। ऊपर से अगर डालना चाहें तो सीजनिंग भी डाल सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं इस वीडियो का last wrap which is chicken wrap. तो जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं वो इस रेसिपी को देख सकते हैं, बाकी के लोग वीडियो को यहीं पे चाहें तो बंद कर सकते हैं। तो हंग कर्ड लिया है मैंने ग्राइंडर जार में, साथ में डाल दिया उसमें थोड़ा सा हरा धनिया, चिली पेस्ट डाला है, थोड़ा सा सॉल्ट डाला है। इन सभी चीज़ों को ग्राइंड करके बस एक पेस्ट हमने रेडी कर लेना है। ये आपका स्प्रेड रेडी हो गया। बोनलेस चिकन लिया है मैंने यहाँ पे, जिसमें मैंने डाला है जिंजर गार्लिक पेस्ट, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नींबू, साथ में लाल मिर्च का पाउडर। इसे मैरिनेट करके हमने 15 मिनट के लिए साइड रख देना है। इस रैप के लिए भी हम कच्ची सब्जियों का ही इस्तेमाल करेंगे, तो जो भी सब्जियां आपकी मनपसंद की हो वो आप ले सकते हैं। चिकन को मैंने पैन में डाल दिया है एज इट इज़।
जब वो आधा पक जाए तो उसमें हम डालेंगे ज़ीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, हल्का सा पानी का छींटा देना चाहें तो दे सकते हैं ताकि वो आराम से कुक हो जाए। अब इस रैप के लिए भी मैदे को छोड़कर आप किसी भी आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने हाफ लिया है जौ का आटा और हाफ लिया है गेहूं का आटा, दोनों को मिक्स करके एक डो रेडी कर लिया। आप चाहें तो एक बड़ी सी रोटी बना के उसके ऊपर एक लिड रख के एक बड़ा रैप बना सकते हैं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बड़े रैप ज़्यादा पसंद किए जाते हैं। चाहें तो ऐसे नॉर्मल भी इसकी रोटी बनाकर तवे पर सेक लीजिए। इन रैप्स को और हेल्दी बनाने के लिए अगर आप चाहें तो डो रेडी करते वक्त उसमें पालक प्यूरे ऐड कर सकते हैं, कसूरी मेथी डाल सकते हैं, धनिया डाल सकते हैं। ऑप्शंस की कमी नहीं होती है, बस टेस्टी और हेल्दी खाने की इच्छा ज़िंदा रहनी चाहिए। तो लीजिए, स्प्रेड मैंने लगा दी है, पिज़्ज़ा सीजनिंग डाल देंगे, थोड़ी सी डाल देंगे इसमें चिली फ्लेक्स, वो सब्जियां जो हमने काट के रखी हैं, मैंने इस बार इसमें खीरा भी डाला है, टमाटर भी डाला है। बहुत टेस्टी था ये रैप भी। उम्मीद करती हूँ कि एक बार आप ये रैप ज़रूर ट्राई करेंगे और मैं बहुत श्योर हूँ कि आपको ये पसंद भी ज़रूर आएंगे। तो चलिए मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.